नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। Vedic-Astro एक ऐसा चैनल है जहाँ पे हम ज्योतिष के बारे में चर्चा करते हैं, ज्योतिष के कोर्सेज कराते हैं। अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस को देखिए, हमारी साइट को विजिट कीजिए vedic-astro.in। इसमें कई सारे ऐसे कोर्सेज हैं जिसके थ्रू आप ज्योतिष सीख सकते हैं। तो आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको डिटेल में समझेंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखें, थोड़ी देर के लिए अपने मोबाइल को साइलेंट कर लें, क्योंकि ये वीडियो अगर आप ध्यान से समझेंगे बहुत सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे गहराई में कि ज्योतिष कैसे काम करता है, hindu astrology कैसे काम करती है। तो आज का जो टॉपिक है वो snake bite के ऊपर है, जिसमें हम ये जानना चाहते हैं अगर सपनों में या ड्रीम्स में अगर आप snake bite देखते हैं तो क्या वो असर देता है, और एज पर hindu astrology या Vedic Astrology ये एक्चुअली क्या सिग्निफाई करता है। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि snake bite ड्रीम्स में Vedic Astrology या hindu astrology के हिसाब से क्या संबोधित करता है। सबसे पहले तो आप ये समझें कि स्नेक कौन है। स्नेक जो है अल्टीमेटली दो भाग से बना है, एक स्नेक का अपर पार्ट है, एक स्नेक का लोअर पार्ट है। जो अपर पार्ट है वो राहु को डिनोट करता है, जो लोअर पार्ट है वो केतु को डिनोट करता है, ठीक है। और जो हम ड्रीम्स देखते हैं, जो ड्रीम्स देखते हैं वो जो है बारहवें घर से हम देखते हैं। ज्योतिष के हिसाब से, hindu astrology के हिसाब से, Vedic Astrology के हिसाब से बारहवां घर ड्रीम्स का है। जो भी सपना हम देखते हैं वो बारहवें घर से ही डिनोट करता है। तो बारहवें घर को ध्यान से समझने के लिए हमें राहु केतु को भी देखना जरूरी है, क्योंकि बारहवें घर में इन दोनों का कंट्रोल बहुत स्ट्रांगली रहता है। अगर हम जहर की बात करें तो जहर जो है वो शनि है, ठीक है। जहर शनि है, राहु जो है हेड है, जहां पे मेनली जहर रहता है। तो ये बहुत ही सिंपल है, अगर आपके बारहवें घर में कोई भी मेलेफिक प्लेनेट बैठा है, मेजरली राहु केतु शनि, तो कहीं ना कहीं आपको जिंदगी में बहुत ही डरावने सपने आने की संभावना बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। लेकिन अगर snake bite देख रहे हैं तो ये शुभ नहीं है। कई जगह मैं आर्टिकल में देख रहा था, दो तीन लोग इसके बारे में लिख चुके हैं और वहां पे ये लिखा हुआ है कि अगर रंग बदल कर सांप आता है, जैसे कि हरे रंग का सांप देखें या पीले रंग का सांप देखें या काले रंग का देखें, तो उसमें जो है अलग-अलग आपको प्रभाव देखने को मिलता है। लेकिन आप इतना समझें, सांप के जहर अगर शरीर में जा रहा है तो कहीं ना कहीं वो सही नहीं है, चाहे वो ड्रीम्स में ही क्यों ना जाए, है ना। तो इसलिए अगर आप snake bite देख रहे हैं तो सबसे पहले वो अशुभ है। उसका क्या उपाय है ये एकदम लास्ट में बताऊंगा, जुड़े रहें इस वीडियो में। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो अगर हम snake bite की बात करते हैं तो snake bite जो है, मैंने कहा कि ये कहीं ना कहीं राहु और केतु से कनेक्टेड है, बारहवें घर से कनेक्टेड है। अगर कोई मेलेफिक वहां पे है तो उसका प्रभाव वहां पे होगा। लेकिन जब भी snake bite हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, शनि आपका खराब हो रहा है। राहु केतु हमेशा शनि के हिसाब से चलते हैं, राहु केतु हमेशा शनि के हिसाब से चलते हैं। तो जब भी एक स्नेक आपको बाइट कर रहा है, चाहे वो ड्रीम्स में क्यों ना हो, शनि खराब हो रहा है। तो इसका मतलब बहुत ही क्लियर है। तो सबसे पहले आप शनि को देखें।
गोचर में, जो कि ट्रांजिट में कहते हैं, ट्रांजिट में अगर शनि पांचवें भाव में आपकी कुंडली के लगन से देखेंगे, अगर पांचवें भाव में गोचर कर रहा है, अष्टम भाव में गोचर कर रहा है, बारहवें भाव में गोचर कर रहा है, या पहले भाव में गोचर कर रहा है, या छठे भी लिख लीजिए, छठे में भी अगर गोचर कर रहा है, तो ये बहुत ही भयानक स्थिति है। इस टाइम पे अगर आपने ये दृश्य देखा है सपने में तो इसका उपाय जरूर करें। इसके दो उपाय, दो तीन चीजें हैं, मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो आप एक नारियल ले लें, उस नारियल में देसी खांड भर लें। उस देसी खांड भरने के बाद नारियल का जो सूखा नारियल होता है ऊपर से काटना पड़ेगा, उसमें देसी खांड भर लें और उसको किसी भी पार्क में जाके उसको दबा दें और ऊपर का हिस्सा खुला छोड़ें। और ये शनिवार को महीने में एक बार जरूर करें। ये आप करेंगे तो कहीं ना कहीं आपके जो ये ड्रीम्स आ रहे हैं वो धीरे-धीरे कम होने लगेंगे और आपकी जो शनि के रिलेटेड नेगेटिव कोई भी स्थिति आने वाली है वो कम हो जाएगी। दूसरा जो है, शनिवार को शनिदेव को तेल का दान जरूर करें। अपने प्रियजनों के भी नाम पर ये जाके पूजा करें शनिवार को मंदिर में जाके, तो ये आपको काफी बेनिफिट देगा। तो ये दोनों उपाय आप जरूर करें। अगर इससे भी आप बेटर उपाय करना चाहते हैं तो ऐसे केस में आप हमसे कंसल्टेशन ले सकते हैं, जिसमें हम स्पेशल यंत्र बना के आपको दे सकते हैं, ताकि शनि के रिलेटेड कोई भी अगर समस्या आ रही है, या जैसे साढ़े साती चल रही है, या शनि के रिलेटेड कोई और विपदा आपके ऊपर से गुजर रही है, तो उसमें भी आपको काफी लाभ मिलेगा। तो इस चीज को फॉलो करने के लिए आप बस ये दो उपाय जरूर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो आप इस वीडियो के कमेंट्स में बताना, and definitely we will go to answer the questions जो भी आप कमेंट्स में लिखेंगे। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ पता चला। आप सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर शेयर करें। धन्यवाद, थैंक यू, टेक केयर, नमस्ते।